तो कैसे हैं प्यारे बच्चों, आज हम आपके लिए टेंथ क्लास का circle चैप्टर का एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं, जिसके अंदर हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, shorttrick से किस तरह से इसको सॉल्व करा जाता है। चलिए शुरू करते हैं। कह रहा है कि एक circle है, आप डायग्राम में देख भी सकते हैं, इस circle के बाहर पॉइंट से, T पॉइंट से दो टेंजेंट ड्रॉ करी गई circle के ऊपर। उसके बाद आपसे कहता है कि आपको प्रूव करना है कि P T Q, P T Q ये वाला जो एंगल होगा वो दो गुना होगा, टू टाइम्स होगा ओ पी क्यू के। अभी ओ पी क्यू कहाँ है, ओ पी क्यू मतलब ये वाला जो एंगल है, अगर मैं इसका दो गुना कर दूं तो पी टी क्यू मतलब ये वाला एंगल आ जाता है। चलिए प्रूफ करते हैं। देखो अगर मैं आपसे बात कहूँ कि ये वाला प्रूफ करना, हाँ, तो अगर मैं आपसे बात करूँ कि अगर आप triangle, triangle P T Q में देखो तो देखोगे पी टी बराबर है किसके, क्यू टी के। पी टी और क्यू टी बराबर है। अगर पी टी क्यू टी बराबर है तो इसके अपोजिट एंगल भी बराबर होंगे, ये दोनों एंगल बराबर होंगे, होंगे नहीं होंगे। ये किसकी प्रॉपर्टी है, ट्रायंगल की प्रॉपर्टी है। अगर किसी ट्रायंगल के अंदर आपकी दो साइड बराबर होती है तो उसके अपोजिट एंगल भी बराबर होते हैं, ठीक है। तो इसका नाम दे देते हैं, दोनों बराबर है तो मान लो ये एंगल एक है, ये भी एंगल एक है, सेम। तो यहाँ पे आप लिख देना कि अगर किसी ट्रायंगल के अंदर दो साइड बराबर होती है तो उनके अपोजिट एंगल बराबर होते हैं। ये प्रॉपर्टी है नाइन्थ क्लास के, हमने पढ़ी थी नाइन्थ क्लास में। इसी तरह से ट्रायंगल पी ओ क्यू की बात करूंगा तो पी ओ क्यू में आप देखोगे जो ओ पी है वो बराबर है किसके, ओ क्यू के, क्योंकि रेडियस है और रेडियस तो बराबर होती है, इसका हमारे लिए तो भाई साइड ही है। तो अगर ये बराबर है तो सिंपल सी बात है, ये वाले एंगल भी बराबर होंगे, तो इसको एंगल दो नाम दे दो, इसको भी एंगल दो नाम दे दो, ठीक है जी, ये हो गया। अच्छा उसके बाद, उसके बाद आप समझिए यहाँ पे, अब मेरे को ये भी पता है कि यहाँ पे भी आपको वही लिखना है कि एक ट्रायंगल के अंदर अगर दो साइड बराबर होती है तो उनके अपोजिट एंगल बराबर होते हैं, है ना। तो यहाँ पे अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, आ, अब यहाँ पे हमें इतना तो पता ही है कि एंगल एक और एंगल दो को जोड़ने पर नब्बे बनेगा। क्यों बनेगा नब्बे? क्योंकि ये आपका क्या है, ये आपकी रेडियस है और ये आपकी टेंजेंट है, और रेडियस अगर टेंजेंट पे डाली जाए तो वो नब्बे का एंगल बनाती है, मतलब दो और एक को जोड़ने पर नब्बे बनेगा। अब इसका इस्तेमाल हम करेंगे, ठीक है जी, इसका इस्तेमाल हम करेंगे, ध्यान रखना। अच्छा अब मैं ट्रायंगल के अंदर ले रहा हूँ, कौन सा triangle, triangle P T Q ले रहा हूँ बेटा। ट्रायंगल पी टी क्यू में क्या ले रहा हूँ मैं, सबको जोड़ूंगा, एंगल एक प्लस में एंगल एक प्लस में, इस, इसका नाम तो नाम ही नहीं दिया, तो इसका नाम दे दो एंगल तीन, नहीं चलो इसको पी टी क्यू रहने देते हैं, ठीक है जी, पी टी क्यू नाम दे दो इसको। तो इसको सबको जोड़ने पर एक सौ अस्सी आएगा, क्योंकि ये किसकी प्रॉपर्टी है, ट्रायंगल की प्रॉपर्टी है कि तीनों एंगल का सम जो होता है वन एटी होता है। उसके बाद, उसके बाद क्या करेंगे, हमें पता है कि यहाँ पे ये हो गया एंगल एक जो है दो बार आ गया, तो ये हो गया पी टी क्यू बराबर में एक सौ अस्सी। अब यहाँ पे देखो एंगल एक की वैल्यू हम यहाँ से निकाल सकते हैं, कहाँ से, यहाँ से। अगर हम एंगल एक की वैल्यू यहाँ से निकालें तो क्या निकलेगी बेटा, यहाँ से निकाल लेते हैं, एंगल एक बराबर हो जाएगा नब्बे माइनस का एंगल दो, मतलब जहाँ पे एंगल एक है वहां भर दूंगा मैं नाइन्टी माइनस का एंगल टू, प्लस में क्या है पी टी क्यू बराबर में कितना वन एटी। उसके बाद हम क्या करेंगे, इस दो को मल्टीप्लाई कर देते हैं, इस दो को मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो गया, ये हो गया वन एटी, वन एटी, और ये हो गया टू एंगल टू प्लस में PTQ बराबर में कितना हो गया बेटा 180। अब देखो 180 से 180 कट गया, अब ये जो टू एंगल टू है इसको उधर ले जाओ, तो ये हो गया PTQ यहाँ पे रह गया और टू एंगल टू हो गया। अच्छा अब ये एंगल टू क्या माना है हम लोगों ने, चलो देखते हैं। तो एंगल टू हमने माना था, ये रहा एंगल टू, ये रहा एंगल टू, और एंगल टू माना था हमने OPQ, है ना। और हमें क्या प्रूफ करना था, हमें ये तो प्रूफ करना था कि OPQ जो होता है वो उसका अगर उसका दुगना करते हैं तो PTQ के बराबर जाता है। तो यहाँ पे अगर हम एंगल दो की जगह OPQ रखते हैं तो उसमें कोई दो राय नहीं है, तो एंगल का निशान हमने, एंगल का निशान तो हमारा चला रह गया था। तो इसकी जगह अगर हम लिखते हैं यहाँ पे एंगल OPQ, तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। तो हमने प्रूफ कर दिया कि, PTQ जो होता है वो OPQ का दुगना होता है। और ध्यान रखना इस पे क्वेश्चन बनते हैं बहुत सारे, ये तो सिर्फ प्रूफ करने के लिए कहा गया है। क्वेश्चन कैसे बनेंगे, क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि आपको एक ट्रायंगल, एक आपको क्या दे देगा, circle दे देगा, दो टेंजेंट खींच देगा बाहर से, और यहाँ पे ऐसे डायग्राम बना देगा, सेम ऐसे डायग्राम बना होगा। यहाँ पे बोल देगा अगर ये साठ है तो बताओ ये वाला एंगल कितना है, तो आपको क्या बोलना है, ये तीस है, है ना, तीस का दुगना करोगे तभी तो साठ आएगा, ठीक है। अगर आप ध्यान रखना, अगर आपको ये दे रखा है तो इसका आधा कर देना तो ये निकल जाएगा, लेकिन अगर ये दे रखा है तो इसका दुगना कर देना है। सिंपल है, उम्मीद है समझ में आया होगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को कर दो सब्सक्राइब, ताकि जैसी ही वीडियो आए फटाफट आपको पता चल जाए।